भारत के एक और पड़ोसी देश में अब सरकार विरोधी दंगे प्रदर्शन शुरू हो चुके हैं और लग ऐसा रहा है कि बांग्लादेश के बाद जैसी खबरें मालदीव से आई थी तख्ता पलट की, अब तीसरा देश इंडोनेशिया इसी कतार में खड़ा हो सकता है, यानी कि सरकार का तख्ता पलट। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? इसका कारण है कि इंडोनेशिया में बिल्कुल प्रदर्शनों की वही स्क्रिप्ट, वही कहानी दोहराई जा रही है जो घटी बांग्लादेश के अंदर। मतलब कि लोग सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करने उतरते हैं, सरकार अपना फैसला वापस ले लेती है, प्रदर्शनकारियों के सामने झुक जाती है, लेकिन दो दिन के बाद अचानक से एक नया प्रदर्शन शुरू हो जाता है नए मुद्दे के साथ। सरकार फिर उनके सामने झुकती है, उनकी बात मानती है, प्रदर्शन खत्म करवाती है, लेकिन फिर 48 घंटों बाद ही एक तीसरा मुद्दा लेकर आ जाते हैं प्रदर्शनकारी। मानो लग ऐसा रहा है कि कोई बाहरी ताकत इस देश को अस्थिर करना चाहती है। और ऐसा क्यों लग रहा है? तो चलिए मैं आपको पिछले छह दिन की पूरी कहानी बता देता हूँ, आप खुद ये बात कहोगे। दरअसल अब से छह दिन पहले इंडोनेशिया के अंदर लोग सड़कों पर उतर आए, राजधानी जकार्ता में जोरदार प्रदर्शन होने लगे और ये प्रदर्शन थे वर्तमान राष्ट्रपति जोको विडोडो के खिलाफ, जो कि इंडोनेशिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, क्योंकि इंडोनेशिया में वो अकेले ऐसे राष्ट्रपति हैं जो सिंपल बैकग्राउंड से आते हैं, साधारण व्यक्ति हैं। वरना आज तक इंडोनेशिया में जो भी सरकार में आया है ना, या तो वो मिलिट्री का आदमी होता है या फिर इंडोनेशियाई एलिट क्लास का, यानी कि जो लोग हमेशा से सत्ता में बने रहे हैं उन्हीं के लोग सत्ता में आते थे। जोको विडोडो पहले राष्ट्रपति हैं जो कि एक साधारण परिवार से आते हैं। तो खैर, अब से छह दिन पहले इनके खिलाफ प्रदर्शन शुरू हुए और उसका कारण था सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला पलटना। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने इंडोनेशिया की अब से कुछ दिन पहले फैसला दिया कि इंडोनेशिया में कोई भी पार्टी किसी भी कैंडिडेट को तभी नॉमिनेट कर सकती है जब उसके पास कम से कम 20 परसेंट समर्थन हो आम जनता का, यानी कि 20 परसेंट वोट लाओ तभी आप एक कैंडिडेट को चुनाव लड़ने के लिए नॉमिनेट कर पाओगे। इतना ही नहीं, दूसरा फैसला सुप्रीम कोर्ट ने यह दिया कि इंडोनेशिया में अभी तक चुनाव लड़ने के लिए कोई भी एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है, किसी भी उम्र का आदमी लोकल चुनाव लड़ सकता है, लेकिन अब से 30 साल का एज लिमिट होगा। कोई भी व्यक्ति अगर मेयर, पार्षद या फिर छोटा मोटा चुनाव भी लड़ना चाहता है, उसकी 30 साल की उम्र होनी चाहिए। जोको विडोडो को यह पसंद नहीं आया। उन्होंने कहा कि यह फैसला छोटी पार्टियों को ख़त्म कर देगा और साथ ही जो युवा राजनीति में आना चाहते हैं वो भी नहीं आ पाएंगे। इसीलिए उन्होंने ऐलान किया कि वो संसद में जाकर इस फैसले को पलट देंगे। और उनके इसी ऐलान के बाद पूरे इंडोनेशिया में जोरदार प्रदर्शन शुरू हो गए राष्ट्रपति के खिलाफ, क्योंकि लोगों का कहना यह है कि मेनली वो पलटना चाहते हैं एज रिस्ट्रिक्शन वाला फैसला, क्योंकि राष्ट्रपति जोको विडोडो का बेटा उनतीस साल का है, वो राजनीति में आना चाहता है और वो राजधानी जकार्ता का मेयर चुनाव लड़ना चाहता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद वो एक साल तक मेयर का चुनाव नहीं लड़ पाएगा, फिर अगला मौका उसे चार साल के बाद ही मिलेगा। इसीलिए जोको विडोडो अभी अपने बेटे को राजनीति में लाना चाहते हैं और इसीलिए वो इस फैसले को पलट रहे हैं। खैर, इसी को लेकर जोको विडोडो का विरोध बढ़ गया। दो दिनों के अंदर प्रदर्शन दंगों में बदलने लगे और इसीलिए जोको विडोडो ने प्रदर्शनकारियों के सामने घुटने टेक दिए और ये कहा कि हम फैसला वापस नहीं लेंगे, जो सुप्रीम कोर्ट ने लागू किया है वो ही लागू रहेगा। लेकिन उनके झुकने के बावजूद प्रदर्शन नहीं रुके, उल्टा और ज्यादा बढ़ गए और फिर ये बदलकर हो गए एंटी करप्शन प्रोटेस्ट। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि सरकार में बहुत भ्रष्टाचार है, इन्होंने अरबों खरबों की संपत्ति बना ली है जबरदस्त करप्शन करके, और साथ ही ये अपने बेटे, अपने भतीजे और अपने जितने भी परिवार के लोग हैं इन्हें राजनीति में बढ़ावा देकर नेपोटिज्म को आगे ले जा रहे हैं और इसीलिए हम चाहते हैं कि ये तुरंत इस्तीफा दें। बात सिर्फ यहीं तक खत्म नहीं होगी, आप जानकर हैरान होंगे कि ये प्रदर्शन जो एंटी करप्शन वाले हैं ये तो अब तक चल रहे हैं, इसी के साथ साथ एक तीसरा प्रदर्शन शुरू हो चुका है इंडोनेशिया में, वहाँ के टैक्सी ड्राइवर्स का। आप जानते ही होंगे इंडोनेशिया की अर्थव्यवस्था भी इनकी जो टूरिज्म इंडस्ट्री है उस पर बहुत ज़्यादा निर्भर करती है। भारत से भी लाखों लोग जाते हैं इंडोनेशिया घूमने। वहाँ के जो टैक्सी ड्राइवर्स हैं उन्होंने हड़ताल कर दी है और दंगे करने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि उनकी मांग है कि सरकार उनका किराया बढ़ाए, खासकर कि जो बेस टैक्सी सर्विसेज हैं जैसे कि ऊबर, इनके टैक्सी ड्राइवर कह रहे हैं कि हमारा जो वेज है, हमारी जो किराया है उसे दुगना तिगना किया जाए तभी हम प्रदर्शनों से पीछे हटेंगे। यानी कि देखा जाए तो लग ऐसा रहा है कि कोई बाहरी ताकत है जो इंडोनेशिया से प्रदर्शन खत्म करना नहीं चाहती और लगातार अलग-अलग मुद्दों को उठाकर इन प्रदर्शनों को आगे बढ़ाया जा रहा है। और इसीलिए आने वाले दिन इंडोनेशिया के लिए महत्वपूर्ण होंगे कि क्या ये इन प्रदर्शनों को शांत करके अपने देश को स्थिर रख पाएंगे या फिर इनका हाल भी बांग्लादेश की तरह होगा।